steam Trap, जिसे कि आप लोगों ने अक्सर high temperature and high pressure के स्टीम लाइन में लगा हुआ ज़रूर देखा होगा। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे कि steam Trap क्या होता है, steam Trap कितने टाइप्स के होते हैं और इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या हैं, इस ट्रैप का टेस्टिंग कैसे किया जाता है। steam Trap लगाने का पर्पज़ स्टीम लाइन और इक्विपमेंट को एयर और नॉन कंडेंसेबल गैसेस से फ्री रखकर इक्विपमेंट को तेज़ी से गर्म करना है। steam Trap एक ऐसा डिवाइस है जो स्टीम को डिस्चार्ज किए बिना लाइन से कंडेंसेट और हवा को डिस्चार्ज करता है। अगर इसे बहुत आसान भाषा में समझें तो स्टीम लाइन में जब स्टीम का टेम्परेचर डाउन होने लगता है तब पाइपलाइन में कंडेंसेट का निर्माण होने लगता है, जिससे स्टीम और वाटर के साथ वाटर हैमरिंग होने लगता है। तो कंडेंसेट को ठंडा होने से बचाने के लिए इस कंडेंसेट वाटर को इस पाइपलाइन से बाहर निकालने की हमें ज़रूरत होती है। हालांकि हम डायरेक्ट तो लाइन से बाहर नहीं निकाल सकते, इसलिए हम वहाँ पर पाइपलाइन में ट्रैप का उपयोग करते हैं। इस steam Trap का मेन वर्क ही होता है कि स्टीम को बिना बाहर निकले कंडेंसेट को डिस्चार्ज करना। इसी में एक क्वेश्चन भी बन जाता है कि एक steam Trap में क्या-क्या विशेषता होनी चाहिए, तो उसका आंसर होगा steam loss should be minimum, मतलब उस ट्रैप में स्टीम का लॉस बहुत ही कम होना चाहिए। It should have trouble free operation with less maintenance. Trouble free operation होना चाहिए और मेंटेनेंस की आवश्यकता ना के बराबर होनी चाहिए। एंड लास्ट है लॉन्ग ऑपरेशन लाइफ हो, मतलब लंबा इसका जो ऑपरेशनल working हो वो लंबा चलना चाहिए, अच्छा चलना चाहिए। It should be reliable even under dirty steam condition, यानी कि डर्टी स्टीम कंडीशन में भी यह अपना वर्क प्रॉपर अच्छे से करे। साथ ही एक बात हमेशा ध्यान रखें कि ट्रैप का लोकेशन भी इस तरह से चुना जाना चाहिए ताकि सिस्टम में condensate by gravity automatically trap में फ्लो करे। अब तक हम समझ चुके हैं कि steam Trap क्या है और इसकी विशेषताएं क्या होती हैं। अब हम लोग ये देखते हैं कि steam Trap कितने टाइप्स के होते हैं, यानी कि टाइप्स ऑफ steam traps. तो depending upon the operating principle traps basically तीन टाइप के होते हैं, thermodynamic trap, thermostatic trap और mechanical trap. इन तीनों ट्रैप्स का जो ऑपरेटिंग प्रिंसिपल है वो वेलोसिटी, टेम्परेचर और डेंसिटी पर बेस्ड है। तो सबसे पहले हम thermodynamic trap को समझ लेते हैं, जिसे हम डिस्क ट्रैप भी कहते हैं। इस ट्रैप का ऑपरेटिंग प्रिंसिपल स्टीम और कंडेंसेट के बीच वेलोसिटी या काइनेटिक एनर्जी में डिफरेंस होता है। thermodynamic trap एक बहुत ही मजबूत steam Trap और साथ ही इसका ऑपरेशन भी बेहद आसान है। स्टार्टअप टाइम में आने वाले प्रेशर डिस्क को ऊपर की ओर उठाता है और कंडेंसेट एयर को इमीडिएटली इनर रिंग से, जो कि डिस्क के नीचे होता है, वह थ्री पेरीफेरल आउटलेट से बाहर की ओर निकाल देता है।
इसके बाद अगर हम बात करें thermodynamic trap के एडवांटेज की, तो वह बिना किसी भी एडजस्टमेंट के अपने इंटायर working रेंज पर काम करता है। हालांकि इसके डिस्क एकमात्र मूविंग पार्ट है तो इसका मेंटेनेंस भी आसान होता है। उसके बाद अगर हम steam Trap के दूसरे टाइप को देखें तो दूसरा टाइप है
Thermostatic trap. Thermostatic trap.
Temperature के लिए एक सेंसिटिव एलिमेंट का काम करता है। वह उसी के मोमेंट के साथ ओपन और क्लोज होता है और इस ट्रैप के आउटलेट पोर्ट को ओपन और क्लोज बेलो के द्वारा किया जाता है। स्टार्ट करते समय बेलो पूरी तरह से सिकुड़ा हुआ रहता है, जिससे कि आउटलेट पोर्ट पूरी तरह से ओपन कंडीशन में होता है। जब स्टीम फ्लो के कारण ट्रैप के अंदर का तापमान बढ़ जाता है तो वह नीचे के एलिमेंट्स को हीट कर देता है, गर्म कर देता है, जिससे कि बेलो एक्सपेंशन होकर बढ़ जाता है और इसके बढ़ने से ट्रैप का आउटलेट पोर्ट बंद हो जाता है। और जैसे जैसे ट्रैप के अंदर का टेम्परेचर घटता जाता है, बेलो दोबारा से सिकुड़ कर ऊपर की ओर उठने लगता है और आउटलेट पोर्ट को ओपन करता है, जिससे कंडेंसेट वाटर डिस्चार्ज हो जाता है, बाहर निकल जाता है। लास्ट है mechanical trap. इस mechanical trap का ऑपरेटिंग प्रिंसिपल स्टीम और कंडेंसेट के बीच उसके डेंसिटी में अंतर के कारण काम कर पाता है। इस mechanical trap के अंतर्गत दो तरह के ट्रैप आते हैं, जिसमें पहला है ball float trap और दूसरा है inverted bucket trap. Ball float trap में इसका ओपन और क्लोज होना कंडेंसेट में तैर रहे एक बॉल के कारण संभव हो पाता है, जिसे आपने नॉर्मली वाटर टैंक में भी देखा होगा। इसमें थोड़ा working इसका उल्टा होता है। इसमें जैसे जैसे कंडेंसेट का लेवल ऊंचा होता जाता है, बॉल ऊपर की ओर उठता है और वाल्व ओपन हो जाता है और कंडेंसेट बाहर निकल जाता है। और जैसे ही कंडेंसेट बाहर निकल जाता है तो लेवल डाउन होने के साथ ही फ्लोट नीचे आ जाता है और वाल्व बंद हो जाता है और यही प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहता है। पूरा प्रोसेस मैकेनिकली है, इसलिए इस ट्रैप को mechanical trap कहते हैं। उसी तरह mechanical trap में जो दूसरा है वो inverted bucket trap है। inverted bucket trap को आर्मस्ट्रॉन्ग द्वारा 1911 में पेश किया गया था। इसका भी ऑपरेटिंग प्रिंसिपल स्टीम और वाटर के बीच में डेंसिटी में अंतर के प्रिंसिपल पर ही काम करता है। तो उम्मीद है दोस्तों steam Trap के बारे में यह वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। ऐसे ही और कई इंटरेस्टिंग टॉपिक्स की वीडियो डिटेल्स के साथ हमारे चैनल पर आते रहते हैं। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.